विश्कार दोस्तों स्वागत आप सबका इंडियन हाउसिंग में आज के वीडियो में हम जानेंगे SBI होम लोन स्कीम के बारे में SBI से होम लोन कैसे ले सकते हैं eligibility criteria क्या है interest rate क्या है security क्या है margin क्या है और आप से क्या क्या charges लिए जाएंगे इसके इलावा SBI के और भी बहुत सारे schemes है जिन पर हम already वीडियो बना चुके हैं दूस्तों चनल पर नए है तो चनल को subscribe कर दें बेल आइकोन को दबा दें ताकि आपको हमारे वीडियो से regular home loan scheme state bank से home loan लेने के बहुत सारे तरीके हैं एक तो आप offline apply कर सकते हैं कोई भी आपके nearest branch हो वहां पर जाके आप easily apply कर सकते हैं SBA की branch almost सभी जगा available होती है अगर आपके पास SBA की branch नहीं है या आप branch पे विजिट नहीं करना चाहते हैं तो आप online apply भी कर सकते हैं online application link आपको नीचे provide कर दूँ है description box में अब वहां से जाके online page पे चले जाएंगे वहां से आप बहुत simply apply कर सकते हैं उस भी कुछ भी समझाने जासा नहीं है आपको अपने personal details बढ़नी है कि आपका address क्या है कहां पे रहते हैं कितनी income है इस सारी details बढ़ने के बाद आपको finally submit कर देना है और आपका application जो है वो बैंक के पास चला जाएगा bank आपका civil वगारा generate करेगा credit history चेक करेगा उसके बाद में आपका जो application है वो process कर दिया जाएगा application बहुत बड़ा concern नहीं है easily आप online offline दोनों तरह को से apply कर सकते है SBA के बहुत सारे schemes है अलग-अलग लोगों को अलग-अलग cater करने के लिए बहुत सारे schemes SBA के बनाएगे हैं even की defense के लिए SBA का अलग scheme है government employees के लिए SBA का अलग scheme है जे एक general scheme है जिसमें सभी लोग fall कर सकते हैं बाकि बहुत सारे customize scheme SBA के बनाएगे home loan के लिए उन पर हम already videos बना चुके हैं उनका link आपको मिल जाएगा नीचे description box में SBA home loan purpose SBA इंडिया का largest home loan provider है आप अपनी किसी तरह की भी home loan को आप अपनी किसी भी home loan requirement को पूरा करने के लिए SBA से home loan ले सकते हैं चाहे आपको क्यों plot purchase करना है plot आपके पास है उस पर construction करनी है ready built home लेना है flat लेना है repair renovation करना है furnishing करना है या आपने already किसी bank से home loan लिया है उसको take over करवाना है घर बना चुके है home loan नहीं लिया है तो उसको reimbursement कराना है तो कोई भी आपकी requirement हो सकती है उसको पूरा करने के लिए आप state bank of India से home loan ले सकते हैं eligibility criteria कोई भी loan अगर आप इंडिया में लेना चाहते हैं तो आपकी minimum age 18 years होनी चाहिए steady source of income होना चाहिए चाहिए वो आपकी salary से हो या आप non-salid है non-salid में आप कोई professional है small businessman है trader है shopkeeper है agriculturalist है या कोई और allied activities करते हैं कोई भी आपका profession हो सकता है पर आपके पस regular source of income होना चाहिए backed by valid income proof तो आप इस loan scheme का लाब उठा सकते हैं in case property holder जो है जिनके नाम पर property है उनके पास कोई independent source of income नहीं है तो उनके near relative उनके family में से कोई उनको join कर सकता है as co borrower और उनकी income से वो loan का eligibility बन सकता है loan tenor तो home loan का maximum tenor जो रहता है वो 30 years का है 30 years के अंदर सारा loan repay करना पड़ता है subject to maximum age of 70 years तो 70 years से जादा आप loan को stretch नहीं कर सकते हैं और वो भी आपकी income और income source पे depend करता है कि आप कितना loan को stretch कर सकते हैं for example अगर आप salaried है non-pensionable job है तो जैसे ही आपका retirement होगा उसी के हिसाब से ही आपकी maximum eligibility calculate की जाएगी तो यह depend करेगा आपके profession पे आपकी age पे कि कितना आपको maximum time मिलेगा इसलिए उनको repay करने के लिए SBA home loan holiday period तो construction के लिए maximum to maximum 48 months तक का holiday period हो सकता है depending upon height of the building जिस तरह की building की height होगी जिस तरह के floors होगे normally seven floor तक 18 months का holiday period रहता है तो जैसे जैसे floor के height बढ़ती जाती है उसी के हिसाब से maximum आपको moratorium मिलता है purchase के case में maximum one month का holiday period आपको दिया जाता है और co borrowers जैसे के मैंने आपको already पताया co borrowers को add किया जाता है अगर आपकी income कम है उसको enhance करने के लिए भी आप co borrowers add करते हैं अपनी family में से किसी को maximum co borrowers जो है वो three आप include कर सकते हैं अपने home loan के अंदर loan documentation तो loan documentation में primary documentation रहेगी आपकी KYC KYC में आपका valid address proof, ID proof, home loan का form जो कि आपको bank से ही मिलेगा आपके latest passport size photographs, income का proof जो कि depend करेगा आपके profession पे salary है तो आपकी salary slips और last two year का form 16, non-celerate है आपकी income tax return की copies, profit and loss statement, balance sheets आपके business की, business activity का proof तो यह आपके profession पे depend करता है, salary के लिए salary account की statement, non-celerate के लिए उनकी business account की और personal account की दोनों की statements, उसके अलावा property पर papers जो की depend करते हैं आपकी requirement पे, अगर आप construction कर रहे हैं तो permission for construction, registered agreement for sale, occupancy certificate, share certificate, approved plan की copies, payment receipt और bank account statement showing all the payment made to the builder और seller, तो यह depend करता है जिस तरह की आपकी requirement होगी, for example, अगर आप purchasing कर रहे हैं तो उसमें agreement to sell तो होगा ही, तो वो required है construction करने जा रहे हैं तो local authorities से construction की permission होगी, construction का estimate होगा, तो depend करेगा आपकी requirement में जिस तरह की requirement होगी, उसी तरह की documentation भी आपको provide करनी पड़ेगी, यह person to person vary करता है और bank आपको उसके लिए apply guide कर देते हैं, फिर भी कोई doubts हैं तो आप हमें नीचे comment box में comment करके पूछ सकते हैं, state bank of India maximum home loan amount, इसमें कोई भी maximum amount नहीं रहता है, यह depend करता है आपकी income पे, maximum LTV पे, और आप कितना loan amount apply करते हैं उस पे, इस सारी चीज़ों को देखने के बाद, decide किया जाता है, आपको कितना loan दिया जाता है first हम देखेंगे कि आपकी income के हिसाब से किस तरह से आपको loan दिया जाता है, EMI by NMI ratio है, जो कि maintain करनी पड़ती है, for example आपकी net annual income है 1,20,000, तो net annual income है, gross annual income नहीं है 1,20,000 अगर 12 महीने के तो एक महीने की वो 10,000 होगी, उस case में 20% से जादा आप EMI नहीं जे सकते, 10,000 for example आपकी monthly income है, तो उसमें 2,000 की आप EMI बर सकते हैं, बाकी के 8,000 को bank touch नहीं करेगा वैसे ही जैसे जैसे income बढ़ रही है, EMI by NMI ratio भी बढ़ रही है, second slab है 1,20,000 तो 3,000, maximum, 3,000, अगर आपकी salary है या income है साल की, तो monthly बनती है 25,000, तो 25,000 में से 30% maximum bank EMI ले सकता है, जो कि बैढ़ता है 7,500, तो आपको उतना ही लोन मिलेगा, जिसमें EMI जो है वो 7,500 या उससे कम होगी, वैसे ही next slab है 3,00, to 5,00, 55%, 5,00, to 8,00, 60%, 8,00, to 10,00, 65%, above 10,00, 70%, तो ये depend करता है, above 10,00, for example आपकी income है 12,00, monthly बनेगी वो 1,00, उसका 70% है 70,000, तो maximum 70,000 EMI दे सकते हैं, तो ये depend करता है आपकी income पे, उसी के हिसाब से आपकी AMI by NMI ratio होती है, loan to value ratio, तो ये loan to value ratio होता है, जितनी भी आपकी property value है, उसकी कितने percent तक आपको loan दे सकते हैं, for example अगर आप जो property ले रहे हैं, उसकी value 30,00,000 रोपीस है, 30,00,000 का 90%, that is 27,000, तो maximum loan आप उस property पे 27,00,000 तक ले सकते हैं, वैसे ही जैसे जैसे value बढ़ रही है, above 75,00, 75 percent, एक करोड की अगर आपकी property की value है, तो उसमें से 75% आप loan ले सकते हैं, that is 75,00,000, बाकी का 25,00,000 आपका खूद का contribution, यानि कि आपका margin रहेगा, temp duty और registration charges को आप include कर सकते हैं, अपने project cost में, सिर्फ तब आपका जो total project cost है, वो 10,00,000 से जादा exceed नहीं होगा, अगर 10,00,000 से जा charges या documentation charges को आप include नहीं कर सकते हैं, उस दो आपने देखा कि maximum जो loan amount है, कोई fix नहीं है, वो depend करता है, आपकी repaying capacity कितनी है, आपकी requirement कितनी है, उसी के हिसाब से आपको maximum loan amount दिया जाता है, State Bank of India home loan rate of interest, अप टू 30,00,000, सिब्ल स्कोर higher than 800, 6.75, 6.70%, यह festival season rate of interest है, 31st December तक यह applicable है, मेबी उसके बाद change हो सकता है, Above 30,00,000, सिब्ल स्कोर 700 to 750, 6.90%, सिब्ल स्कोर 751 to 800, 6.80%, सिब्ल स्कोर more than 800, 6.70%, तो minimum floor rate जो 6.70% है, बाकी आपके सिब्ल स्कोर पे depend करेगा, आपको कितना rate of interest charge किया जाएगा, rates जो हैं, अभी के latest rates हैं, rates are always subject to change, जब भी loan ले, latest rates जो है, bank की website से चेक कर ले, यह हमें नीचे comment box में comment करके पूछ सकते हैं, loan security, तो security के लिए bank क्या करेगा, आपकी जो भी property होगी, housing property, जो आप घर खरीद रहे हैं, flat खरीद रहे हैं, construction कर रहे हैं, उस property का equitable mortgage किया जाता है, preferably bank equitable mortgage करते हैं, क्योंकि इसमें lower cost involved होती है, इसमें खर्चा बहुत कम होता है, customer का, इसलिए banks equitable mortgage को prefer करते हैं, और आपके जो original title leads होते हैं, वो bank के पास रहते हैं, जब तक कि आप सारा loan repay नहीं कर देते हैं, बट अगर equitable mortgage possible नहीं है, तो उस case में registered mortgage किया जाता है, State Bank of India, home loan charges, festival season के लिए अभी के time processing fee निल है, और SBA के दो तरह के projects होते हैं, एक approved projects होते हैं, दूसरे होते हैं, अन approved projects, approved projects जो हैं, वो आप www.sbareality.in.com पे जाके चेक कर सकते हैं, अगर आप उन projects में से कोई investment करना चाहते हैं, तो as per SBA website, आप से कोई भी charges नहीं लिये जाते हैं, बट अन approved जो project हैं, जो कि उस website पे लिस्टेड नहीं है, उनमें आपको processing fee पे waiver दिया जा रहा है, बट टाइटल information report जिसको legal opinion रुपेर काते हैं, जो कि bank का lawyer तयार करता है, जिसमें title वगारा confirm किये जाते हैं, उसके charges customer को bear करने पड़ते हैं, उसके अलावा property की जो valuation की जाती है bank के approved value के द्वारा उसके charges भी customer को bear करने पड़ते हैं, इसके अलावा अगर आपकी state में कोई भी stamp duty वगारा applicable है तो वो भी आपको bear करनी पड़ेगी, तो दोस्तों ये था state bank of India home loan, कैसा लगा आपको आज का यी video comment box में comment करके ज़रूर बताएं, अगर आपको यी video पसंद आए